गणेश जी का पसंदीदा प्रसाद मोतीचूर के लड्डू इजी मेथड से बिना झारा यूज़ किए हुए घर पर ही बनाइए। तो चलिए शुरुआत करते हैं रेसिपी के लिए। Multi Kitchen Pune में आप सबका स्वागत है। रेसिपीज के वीडियो आपको पसंद आते हैं तो चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन कॉल को प्रेस कीजिए, वीडियो को लाइक करना मत भूलिए। तो चलिए शुरुआत करते हैं रेसिपी के लिए। मोतीचूर के लड्डू बनाने के लिए यहाँ इस कप के माप से एक कप बेसन लिया है, बस एक पिंच ऑरेंज फ़ूड कलर लिया है। अभी सबसे पहले बेसन के आटे को छान लेंगे छन्नी में, ताकि कोई गुठलियाँ नहीं रहने चाहिए। मोतीचूर के लड्डू बिल्कुल बढ़िया बनने चाहिए, इसलिए ये स्टेप बहुत ज़रूरी है कि इसे छान लेना। आप देख सकते हैं छोटी छोटी गुठलियाँ रह गई है छन्नी में और आटा पूरी तरह छन चुका है अच्छी तरीके से। अभी यहाँ लेंगे पानी। पानी यहाँ एक टेबल स्पून का स्पून लिया है। एक टेबल स्पून के स्पून से दस टेबल स्पून पानी हम इसमें मिला लेंगे। बिल्कुल राइट दस टेबल स्पून पानी हमने मिलाना है और इसे अच्छी तरह मिला लेंगे विस्कर से, ताकि कोई गुठलियाँ नहीं रहनी चाहिए इसमें। बिल्कुल जब हम बूंदी बनाएँगे तो अच्छी तरीके से बूंदी बन जाए, इसलिए गुठलियाँ ना रहे। ये मोस्ट इम्पोर्टेंट टिप है। फूड कलर डाल देंगे इसमें ही और अच्छी तरह फूड कलर के साथ इसे विस्क करेंगे। ये अच्छी तरह विस्क हुआ है, आप देख सकते हैं। इसे उठाकर जब ये बूंद बूंद गिर जाए तो समझ लेना चाहिए यह मिश्रण बिल्कुल अच्छी तरह तैयार हुआ है। इसे ढक्कन रखकर 10 मिनट के लिए रख देंगे। 10 मिनट बाद ये मिश्रण तैयार हो जाता है। 10 मिनट रखना ज़रूरी है ताकि ये अच्छी तरह फूल जाता है। आप देख सकते हैं मिश्रण किस तरह ये स्पून से भी बूंद बूंद गिर रहा है, तो मिश्रण बिल्कुल परफेक्ट बना है। अभी यहाँ लिया है एक ग्लास, ग्लास में डाल दी है पाइपिंग बैग, ताकि ये बूंदी हम बिना झारे की बनाने वाले हैं, बिना झारा यूज़ किए हुए बूंदी तैयार होने वाली है। मिश्रण को अच्छी तरह मिक्स करने के बाद इस पाइपिंग बैग में हम डाल देंगे। पूरा मिश्रण इस पाइपिंग बैग में समा जाता है और पूरे मिश्रण को डाल दिया है पाइपिंग बैग में। और अभी बैग को लेंगे, अच्छी तरह नॉट करेंगे बैग को, एक नॉट रबर से मार देंगे। नॉट करने के बाद अच्छी तरह टाइट करेंगे इसे और रबर लगा लेंगे, ताकि जब हम बूंदी बना रहे हैं, बूंदी बनाने में हमें आसानी हो, इसलिए रबर टाइट लगाना बहुत ही ज़रूरी है। मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट है ये बूंदी बनाने का, तभी आप अच्छी तरह से इस पाइपिंग बैग से बूंदी बना पाओगे। और फिर इसका जो टोक है, इसे हम बस हल्का सा कट करेंगे, ज़्यादा नहीं कट करना है ताकि हमें मोतीचूर के लड्डू बनाने हैं। बूंदी बिल्कुल मोतियों जैसी बननी चाहिए। तेल को हमने गरम किया है और इस तरह से बस हम बूंदी डालते जाएँगे, थोड़ा सा दूर से पकड़ के इसमें बूंदी डालते जानी है। आप देख सकते हैं किस तरह से बूंदी गिर रही है तेल में और जब तक ये पूरा भर नहीं जाता तेल में बूंदी, तब तक हमने बूंदी डालती जानी है और फ्लेम को सिम पर रखना है। और फिर ये पूरी बूंदी भर गई है, इसे अच्छी तरह सिम फ्लेम पर एक से दो मिनट के लिए अच्छी तरह फ्राई होने देंगे, क्रंची होने देंगे। और आप देख सकते हैं किस तरह से बूंदी मोतियों जैसी तैयार हुई है। अभी इसे निकाल लेंगे, ये अच्छी तरह फ्राई हुई है और छन्नी में ही निकालेंगे ताकि एक्सेस ऑयल हम निकाल पाए, ज़्यादा ऑयल हमारे लड्डू में ना रहे इसलिए। और ऑयल में फ्राई करने का कारण एक ही है, हम अगर घी में फ्राई करेंगे तो घी फिर से यूज़ नहीं कर सकते, इसलिए हमने ऑयल में फ्राई की है बूंदी। बूंदी फ्राई होके तैयार है। आप देख सकते हैं किस तरह से बूंदी बिल्कुल मोतियों जैसी लग रही है, क्रंची भी बनी है। तो ये तैयार है बूंदी। बूंदी को साइड में रख के हम सबसे पहले इसकी चाशनी बनाएँगे। चाशनी हमें एक तार से थोड़े से आगे वाली चाशनी तैयार करनी है। इसके लिए ली है थ्री फोर्थ कप चीनी, इसमें डाल देंगे आधा कप पानी और मीडियम फ्लेम पर इसे सात से आठ मिनट के लिए अच्छी तरह उबाल लेंगे। बिल्कुल सात से आठ मिनट के लिए इस पर पूरी तरह ध्यान देना है चाशनी पर। चाशनी उबल चुकी है, फ्लेम को किया है मैंने ऑफ और सबसे पहले चेक करेंगे हमारी चाशनी तैयार हुई क्या नहीं। जब स्पून को इस तरह से पकड़ेंगे, जो लास्ट वाला ड्रॉप है वो गाढ़ा दिखेगा और तार आएगी तो समझ लेना चाहिए हमारी चाशनी तैयार है। और एक इसकी टेस्ट लेंगे, इसे इस कटोरी में डाल देंगे। अगर ये फैल ना जाए तो तैयार हो गई हमारी चाशनी। तीसरी टेस्ट है, हम उंगलियों के बीच में देखिए एक तार आ रही है और गाढ़ी है, पतली सी तार नहीं है, ये गाढ़ी तार आ रही है। इसका मतलब है एक तार के आगे का पाक हमारा तैयार है, चाशनी तैयार है। तो अब बस इसमें डाल देंगे एक टेबलस्पून घी, ताकि ये घी वाले लड्डू लगे, इसलिए इसमें डाल देंगे घी। चाशनी में ही हमने घी डालना है। और फिर जो बूंदी है तैयार की हुई मोतीचूर की बूंदी, वो डाल देंगे इसमें ही।
डालने के बाद इसे अच्छी तरह मिला लेना है। बूंदी को इस चाशनी में पूरी तरह मिक्स करना है और इसका और स्वाद बढ़ाने के लिए मेलन सीड्स या काजू, मैंने यहाँ काजू का यूज़ किया है। बारीक बारीक कटे हुए काजू इसमें डाल दिए हैं और इसे अच्छी तरह चाशनी में पूरी बूंदी को मिक्स कर देंगे ताकि चाशनी अच्छी तरह इस बूंदी में मिल जाए। एक घंटे के लिए ढक्कन रखकर इसे ऐसे ही छोड़ देंगे। एक घंटे बाद आप देख सकते हैं किस तरह से तैयार हुई है हमारी ये बूंदी। अभी इसे अच्छी तरह हाथ से मिक्स करेंगे। सबसे पहले हाथ से मिक्स करने के बाद इसके तैयार कर लेंगे हम लड्डू। अच्छी तरह हाथ से मिक्स करना है और अभी ये लड्डू हम तैयार कर लेंगे। मोतीचूर के लड्डू तैयार है। मोतीचूर के लड्डू खास गणेश जी का पसंदीदा प्रसाद। आप ये घर पर ही आसानी से तैयार कर सकते हैं। प्रसाद के लिए सभी को बांट भी सकते हैं। प्रसाद के रूप में टेस्टी ऐसे, टेम्पटिंग ऐसे इसे हम वर्क लगाएंगे। वर्क अवेलेबल है तो लगा लीजिए, नहीं है तो कोई बात नहीं। अगर ये मोतीचूर की लड्डू की रेसिपी आपको पसंद आई है तो MultiKitchen Pune चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन कॉल को प्रेस कीजिए, वीडियो को ज़रूर ज़रूर लाइक कीजिए, वीडियो पूरा देखिए ताकि पूरा देखने से हमारा हौसला और बढ़ता है। कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और ये रेसिपी ज़रूर ज़रूर गणपती बप्पा के लिए बनाएं। हम ये लड्डू तोड़ कर भी देखेंगे कि किस तरह से बने हैं। अंदर से बिल्कुल मुलायम, हाथ में लेते ही देखिए तोड़ने से पहले ही ये टूट जाते हैं। इतने मुलायम, टेस्टी, डिलीशियस, टेम्पटिंग, खस्ता ऐसे लड्डू बने हैं। तो आप ज़रूर ज़रूर ये रेसिपी ट्राई कीजिए, खाते रहिए, खुश रहिए।